Friends, welcome to my YouTube channel. Friends, Delhi के अंदर जो factory owners non conforming industrial area में अपनी फैक्ट्रीज चला रहे हैं तो उनके दिमाग में कहीं ना कहीं ये टेंशन तो ज़रूर रहती है कि कहीं सीलिंग का नंबर ना आ जाए। भाई ऐसे फैक्ट्री ओनर्स बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि दिल्ली के अंदर हर तीन चार साल में जो सीलिंग का जिन्न होता है वो अपने चिराग से बाहर आ जाता है, यानी कि एम सी डी कार्रवाई करना स्टार्ट कर देती है ऐसी फैक्ट्रीज का अगेंस्ट जो कि नॉन कन्फर्मिंग इंडस्ट्रियल एरिया में चल रही है, जो रेजिडेंशियल इलाकों में चल रही है। तो ऐसे फैक्ट्री ओनर्स को कहीं ना कहीं तो टेंशन रहती है। बेशक वे एम सी डी वालों को हर महीने पैसा देते हैं। भाई आप नॉन कन्फर्मिंग इंडस्ट्रियल एरिया में फैक्ट्री चलाएंगे तो एम सी डी वालों को पैसा देना ही पड़ेगा, देते ही होंगे हर महीने आप, तो फिर भी एक टेंशन तो रहती है ना। और अभी तो दिल्ली के अंदर मास्टर प्लान दो हज़ार इकतालीस नोटिफाई भी नहीं हुआ है, और जिस दिन ये मास्टर प्लान नोटिफाई हो जाएगा तो दिल्ली के नॉन कन्फर्मिंग इंडस्ट्रियल एरिया में फैक्ट्री चलाना मुश्किल हो जाएगा, जैसा कि उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार, दो हज़ार एक में देखा गया था। जब मास्टर प्लान दो हज़ार इक्कीस लागू किया गया था तो उस समय कितनी दिल्ली के अंदर सीलिंग की कार्रवाई की गई थी एम सी डी के द्वारा। तभी तो बना था नरेला और बवाना इंडस्ट्रियल एरिया। भाई जब दिल्ली में उस समय फैक्ट्री सील की जा रही थी तो बसाया गया नरेला और बवाना। और दिल्ली के अंदर अपनी फैक्ट्री स्मूथली चलाने के लिए ज़रूरी है कि आपकी फैक्ट्री रहे इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर। तो फ्रेंड्स, जो फैक्ट्री ओनर्स या जो लोग दिल्ली के अंदर अपनी फैक्ट्री इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर चलाना चाहते हैं तो उनके लिए गुड न्यूज़ है। और गुड न्यूज़ यह है कि D S I D C, मतलब D S I I D C, पहले उसका नाम D S I D C था तो वही बार बार जबान पर आता है, तो D S I I D C Delhi के अंदर नरेला बवाना इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर इंडस्ट्रियल प्लॉट्स लेके आया है, इंडस्ट्रियल प्लॉट्स की स्कीम लेके आया है D S I I D C. इसके अलावा इंडस्ट्रियल कियोस्क और इंडस्ट्रियल बिल्टअप कियोस्क को भी इस स्कीम में शामिल किया गया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस स्कीम में जो भी इंडस्ट्रियल प्लॉट्स को शामिल किया गया है वो सारे का सारे फ्री होल्ड्स होंगे। Friends, D S I I D C Delhi सरकार की एक एजेंसी है और यह नरेला और बवाना में अपने प्लॉट्स लेके आई है, आप मतलब अपने प्लॉट्स की स्कीम लेके आई है। और इस स्कीम में जो प्लॉट्स होंगे वह ई ऑक्शन बेस्ड पे अलॉट किए जाएंगे, मतलब कि D S I D C in plots का जो इंडस्ट्रियल प्लॉट्स हैं, जो कियोस्क हैं, जो बिल्टअप कियोस्क हैं, उनका ई ऑक्शन कराएगी, मतलब कि ऑनलाइन नीलामी कराएगी, सारा प्रोसेस ऑनलाइन रहेगा। इसके लिए D S I D C ने अपना ब्रोशर लॉन्च कर दिया है। आइए देखते हैं D S I I D C का ब्रोशर। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये D S I I D C का ब्रोशर है, जिसमें कि D S I D C ने नरेला और बवाना में इंडस्ट्रियल प्लॉट्स निकाले हैं और ये ब्रोशर लॉन्च हुआ है बारह जुलाई दो हज़ार चौबीस को। ई ऑक्शन बेस्ड पे इन फ्लैट्स को अलॉट किया जाएगा। देखते हैं इसकी डिटेल थोड़ा।
फ्रेंड्स, यह स्कीम निकाली गई है बारह जुलाई दो हज़ार चौबीस को। ई ऑक्शन के लिए हेल्प डेस्क स्टार्ट हो गया है और बारह अगस्त तक यह हेल्प डेस्क ऑपरेशन में रहेगा, मतलब कि ऑपरेशनल रहेगा। फ्रेंड्स, ई ऑक्शन से रिलेटेड जो वेबसाइट है वह यह है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होंगे और ई एम डी अमाउंट पे करने की लास्ट डेट है बारह अगस्त दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक, और उसके लिए ऑनलाइन बिडिंग होगी उन्नीस आठ दो हज़ार चौबीस को। फ्रेंड्स, इस ब्रोशर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, इसका पी डी एफ लिंक, जहां से आप जाके इस ब्रोशर को डाउनलोड कर सकते हैं। देख लेते हैं कौन कौन से प्लॉट्स हैं एक बार और उनका रिजर्व प्राइस क्या रखा गया है। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखेंगे, ये देखिए ये दिए हुए हैं ना फ्रेंड्स, ये नरेला इंडस्ट्रियल एरिया के प्लॉट्स हैं। यहाँ पे प्लॉट नंबर दिया हुआ है, आप जाके देख भी सकते हैं इन प्लॉट्स को। अब देखेंगे यहाँ पे सेक्टर दिया हुआ है, कौन से सेक्टर में कौन सा प्लॉट नंबर है, प्लॉट का क्या एरिया है, रिजर्व प्राइस D S I D C ने क्या रखा है, ई एम डी अमाउंट के बारे में यहाँ पे D S I D C ने बताया है। तो ये नरेला इंडस्ट्रियल एरिया के प्लॉट्स की डिटेल है यहाँ पे। तो नीचे आएंगे तो यहाँ पे बवाना इंडस्ट्रियल एरिया के जो प्लॉट्स हैं उनकी डिटेल आ गई है, कौन से सेक्टर में है, कौन से पॉकेट में है, प्लॉट नंबर क्या है, एरिया क्या है प्लॉट्स का, और रिजर्व प्राइस D S I D C ने कितना रखा है, ई एम डी अमाउंट कितनी आपको डिपॉजिट करनी पड़ेगी, कंप्लीट डिटेल यहाँ पर दे रखी है। अब देख सकते हैं सारे प्लॉट्स हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे kiosk plots Narela industrial area में, यहाँ पे सेक्टर दिए हुए हैं, कियोस्क नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, उसका एरिया दे रखा है, स्टेटस में कॉर्नर है कौन सा है, ये सारे डिटेल दे रखी है। ये इसकी रिजर्व प्राइस, मतलब कि इतने प्राइस से ऊपर आपकी ऑक्शन का मतलब बिडिंग स्टार्ट होगी, ठीक है, मतलब कम से कम इतना प्राइस तो रहेगा ही, इस प्लस इसके बाद जो भी बिडिंग होगी वह तो बिडिंग पे ही पता चलेगा। जब आप एच वन होंगे तो आपको यह अलॉट हो जाएगा, यदि आप एच वन नहीं रहते तो आपको अलॉट नहीं होगा, मतलब कि जो सबसे ज़्यादा बोली लगाएगा, जो सबसे ज़्यादा बिडिंग करेगा उसको अलॉट होगा। ई एम डी अमाउंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बिल्टअप कियोस्क है बवाना इंडस्ट्रियल एरिया में। ये आप सेक्टर देख सकते हैं, कौन से सेक्टर में है, कौन से पॉकेट में है, कियोस्क नंबर आप देख सकते हैं, एरिया देख सकते हैं कियोस्क का, इसके रिजर्व प्राइस आप देख सकते हैं दस लाख पैंतीस हज़ार यहाँ पे दिया हुआ है, इसका ई एम डी अमाउंट इतना है।
तो फ्रेंड्स, इस ब्रोशर का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है, पी डी एफ लिंक है, आप डाउनलोड करके पूरी डिटेल में इस स्कीम से रिलेटेड जानकारी जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो इंडस्ट्रियल प्लॉट्स में या इंडस्ट्रियल कियोस्क या इंडस्ट्रियल बिल्टअप कियोस्क में, तो आप इसके लिए ई ऑक्शन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी, I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। धन्यवाद, नमस्कार।